प्रभात बच्चों, आज Sanwle Sapno ki Yaad पाठ के प्रश्न उत्तर लिखेंगे। पहला प्रश्न है, किस घटना से सालिम अली के जीवन की दिशा को बदल दिया और उन्हें पक्षी प्रेमी बना दिया? तो पाठ आपने पढ़ा है, उस पाठ के आधार पर बचपन में सालिम अली की एयरगन से नीले कंठ की एक सुंदर गौरैया घायल होकर गिर गई। उसकी हालत देखकर उनका हृदय द्रवित हो गया। इस घटना ने उनके जीवन की दिशा ही बदल दी। वे पक्षियों की खोज में जुट गए। दूसरा प्रश्न है, सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री के सामने पर्यावरण से संबंधित किन संभावित खतरों का चित्र खींचा होगा जिससे उनकी आँखें नम हो गई? सालिम अली ने पूर्व प्रधानमंत्री के सामने पर्यावरण से संबंधित गंभीर खतरों को बताया होगा और वृक्षों की कटाई के बारे में कहा होगा। उन्होंने कहा होगा कि वृक्षों के कटने से साइलेंट वैली रेगिस्तानी हवाओं के झोंकों का शिकार हो जाएगी। वातावरण के बदलने से अधिकांश पक्षी वैली छोड़कर कहीं और चले जाएँगे। यह सुनकर प्रधानमंत्री की आँखें नम हो गई थी। तीसरा प्रश्न है, लॉरेंस की पत्नी फ्रीडा ने ऐसा क्यों कहा होगा? मेरी छत पर बैठने वाली गौरैया लॉरेंस के बारे में ढेर सारी बातें जानती है। लॉरेंस प्रकृति प्रेमी थे, उन्हें प्रकृति से गहरा लगाव था। वे अपना अधिकतर समय प्रकृति के निकट रहते हुए व्यतीत करते थे। शायद यही वजह थी कि प्रकृति की महत्वपूर्ण अंग गौरैया के साथ भी लॉरेंस और उनकी पत्नी फ्रीडा का आत्मीय संबंध था। प्रकृति के निकट रहने से पशु पक्षी भी मनुष्य को अच्छी तरह पहचानने लगते हैं। आशय स्पष्ट कीजिए। वो लॉरेंस की तरह नैसर्गिक जिंदगी का प्रतिरूप बन गए थे। इसका आशय है, प्रस्तुत पंक्ति में सालिम अली को अंग्रेजी कवि डी एच लॉरेंस की तरह प्रकृति प्रेमी कहा गया है। नैसर्गिक जिंदगी का प्रतिरूप होने से अभिप्राय है प्रकृतिमय हो जाना, प्रकृति के समान सहज सरल हो जाना। जिस प्रकार लॉरेंस का जीवन प्रकृतिमय था, उसी प्रकार सालिम अली का जीवन भी प्रकृति को समर्पित था। इसलिए लेखक ने सालिम अली को लॉरेंस की तरह नैसर्गिक जीवन का प्रतिरूप कहा। दूसरा ख पाठ है, कोई अपने जिस्म की हरारत और दिल की धड़कन देकर भी उसे लौटाना चाहे तो वह पक्षी अपने सपनों के गीत दोबारा कैसे गा सकेगा। लेखक कहना चाहते हैं कि सालिम अली की मृत्यु के बाद वैसा पक्षी प्रेमी और कोई नहीं हो सकता। सालिम अली रूपी पक्षी मौत की गोद में समा चुके हैं, उनकी मृत्यु हो गई है। यदि कोई अपना सब कुछ देकर भी उनके जैसा प्रकृति प्रेमी अब हमें नहीं मिल सकता। सालिम अली प्रकृति की दुनिया में एक एक टापू बनने की बजाय अथाह सागर बनकर उभरे थे। टापू भूमि का ऐसा टुकड़ा जिसके चारों तरफ़ पानी हो। सागर में तात्पर्य है जिसमें दूर दूर तक पानी ही पानी दिखाई देता है। सालिम अली का जीवन सीमित नहीं था। पक्षियों की खोज में वे दूर दूर तक निकल जाते थे। वे पूरे संसार में विचरण करते रहे। इसलिए कहा गया है कि वे प्रकृति की दुनिया में एक टापू बनने की बजाय अथाह सागर बनकर उभरे थे। वे दूर दूर तक पक्षियों की खोज में जाते थे। इस पाठ के आधार पर लेखक की भाषा शैली की चार विशेषताएँ आप लिखें। पाठ के आधार पर लेखक की भाषा शैली की चार विशेषताएँ निम्नलिखित हैं। पहला, सरल एवं सहज हिंदी भाषा का प्रयोग, उदाहरण शैली का प्रयोग, अभिव्यक्त मर्मस्पर्शी तथा चित्तात्मकता, उर्दू मिश्रित भाषा की रवानी और अभिव्यक्ति शैली। Sanwle Sapno ki Yaad शीर्षक की सार्थकता पर टिप्पणी कीजिए या लिखिए। लेखक सालिम अली के बारे में जितना जानते थे वह सब याद यादगार सपनों की तरह उनके स्मृति पटल पर अंकित था। वह स्मरण डायरी में लिखा गया है। उनकी मृत्यु से उत्पन्न दुख और अवसाद को अवसाद को देखने से पाठ के माध्यम से व्यक्त किया गया है। बिताए क्षणों को सपनों का रूप दिया गया है। धन्यवाद। इन प्रश्नों को आप याद करेंगे।